आदाब, मैं मीनाक्षी शोरान हाजिर हूँ दुनिया भर की सोशो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इश्यूज पर खास प्रोग्राम लेकर Duniya Mere Aage. हमारे इस खास प्रोग्राम में आज बात FATF यानी फाइनेंशियल टास्क फोर्स और Indian Concerns की करेंगे। दरअसल FATF global money laundering और टेररिस्ट फाइनेंसिंग का वॉच डॉग है, जो दुनिया भर में टेररिज्म के लिए इस्तेमाल होने वाले मनी लॉन्ड्रिंग पर नज़र रखता है। हमारे समाज के लिए सबसे सीरियस कंसर्न ये है कि आज की साइंसी तरक्की के इस दौर में भी हमारे मजहब, सिविलाइज या सभ्य समाज का सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो दहशतगर्दी कह लें या उसे टेररिज्म कह लें, वही बना हुआ है। आए दिन ऐसी वारदातें हमारे मुल्क में भी और दुनिया के जो दूसरे मुल्क हैं उन हिस्सों में भी होती रहती हैं और जो इंसानी ज़मीर है एक तरीके से वो हिल कर रह जाता है इस तरह की वारदातों से। ये एक ऐसा चैलेंज है जिसने पूरी दुनिया के इंसानी समाज को खौफ के साए में जीने पर मजबूर कर दिया है। इंसानी खून की प्यासी दहशतगर्दी और इसकी सोच ने किसी को भी नहीं बख्शा है, चाहे वो समाज का गरीब, मजबूर और बेसहारा इंसान हो या फिर वो दुनिया का कोई सिविलाइज्ड और ताकतवर मुल्क हो। दहशतगर्दी के हमले से आज कोई जगह बाकी नहीं है। शहरों के गली कूचे से लेकर बाजार तक, सरहदों तक, अपने मुल्क की हिफाजत कर रहे जाबाज सिपाही तक इस दहशतगर्दी के शिकार हैं और इन नापाक इरादों से इबादत गाहें तक भी महफूज नहीं हैं, तो आप इसके खौफ का अंदाज़ा लगा सकते हैं। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि ऐसे हालात में उस अजीम ह्यूमन वैल्यूज़ और ट्रेडिशन का क्या होगा। इन्हीं सवालों पर हम बात करेंगे। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं दो खास मेहमान। IDSA में रिसर्च फेलो कर्नल विवेक चड्ढा हमारे साथ मौजूद हैं। Sir, welcome to the studio. और प्रदीप सिंह गौतम, आप IRS हैं, joint commissioner of income tax हैं और IDSA में रिसर्च फेलो भी हैं। आपका भी सर हम welcome करते हैं प्रोग्राम में। अभी की जो सिचुएशन है उसमें FATF कैसे काम कर रहा है, उसकी फंक्शनिंग अभी कैसे चल रही है, क्योंकि जब से बना है और आज तक आते आते उसमें I am sure बहुत सारे अमेंडमेंट्स हुए होंगे, बहुत सारी, क्योंकि हम अदरवाइज भी देखें तो जो मुल्कों के सूरत हाल हैं वो भी बदल रहे हैं अभी तो, क्योंकि जिस तरह की सिचुएशन है पेंडेमिक की, उसमें वर्ल्ड ऑर्डर भी बदल रहा है, सब चीज़ें हैं। तो वैसे में FATF जैसी जो इम्पोर्टेंट संस्था है वो कैसे काम कर रही है, क्या कर रही है?
देखिए, एक जो सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है FATF की कि ये आज भी बेसिकली एक इंटर गवर्नमेंटल टास्क फोर्स ही है।
तो एक सेंस में कहिए कि ये फॉर्मल भी है लेकिन इनफॉर्मल भी है।
ओके।
तो ये प्राइवेट सेक्टर के भी लोगों को बुला सकती है, ये एक्सपर्ट्स को भी बुला सकती है, और वो सेशंस भी होते हैं।
हम्म
एंड टू दैट एक्सटेंट शायद ये कहा जा सकता है कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल से ये थोड़ा पॉलिटिकल कंसिडरेशंस कम होते हैं इसमें। यहाँ पे जो डिस्कशन है वो बहुत टेक्निकल नेचर के होते हैं। जैसे वो जो 40 रिकमेंडेशन है, जैसे आप सपोज सवाल आया कि आपने कोई फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट बनाई है कि नहीं बनाई है, तो ये टेक्निकल सवाल है, या तो आपने बनाया है या नहीं बनाया है।
हम्म हम्म राइट।
आपके प्रेडिकेट ऑफेंसेस में ये लिस्ट में ये डाला हुआ है या नहीं है, तो या तो डाला है या नहीं डाला है।
हम्म
तो टू दैट एक्सटेंट FATF का इफेक्टिव रहा है, क्योंकि इसके जो डिलिब्रेशंस होते हैं, बातचीत होती है अंदर, वो टेक्निकल नेचर की होती है और टेक्निकल ही एक्सपर्ट्स डील करते हैं इसको।
हम्म हम्म
तो वहां तक तो इसकी जो वर्किंग है वो बेहतर आप कह सकते हैं।
ओके।
अच्छा, अगर आप जनरली देखेंगे तो जैसे कर्नल साहब ने कहा कि decisions are taken on consensus basis, but अगर हम और कंसेंसस अगर है और अगर हम ये कहते हैं कि हम सारी चीज़ों को टेक्निकल ही ले रहे हैं, तो टेक्निकल चीज़ को तो भाई एक को एक ही कहा जाएगा, दो प्लस दो चार ही होगा, तो सारी चीज़ें बहुत आसान हो जानी चाहिए थी।
hmm हम्म चार ही होगा, राइट। हम्म
लेकिन फिर आपको जैसे कहीं कहीं पे मीडिया रिपोर्ट्स में आएगा कि ये तीन वोट चाहिए ब्लैक लिस्ट बचाने के लिए, या बारह वोट चाहिए वाइट लिस्ट में आने के लिए, या तीन एक्स वाई जेड कंट्रीज हैं जो कि शायद जियोपॉलिटिकल कंसिडरेशन से उसको रोक रही हैं।
हम्म राइट, अभी भी सिचुएशन वही है, राइट राइट। हम्म हम्म
तो एक तो वो चीज है जिसको शायद FATF को अभी तक तो काफी बचा हुआ है, लेकिन और अच्छे से उसको अपना टेक्निकल नेचर डिफेंड करना पड़ेगा कि अगर कोई चीजें टेक्निकल तौर पे हमको लग रही हैं कि गलत हैं या इफेक्टिव, तो वो इफेक्टिवनेस नहीं आ रही है किसी चीज की, तो वो इन्फोर्स करना पड़ेगा।
हम्म ओके। हम्म
और ये भी कहना पड़ेगा कि FATF काफी सक्सेसफुल भी रहा है इसको करने में। जैसे ऐसे समझते हैं कि पहले ये क्या करते थे कि जैसे हाफिज सईद को इन्होंने छह या सात बार जब से ये काम चालू हुआ है तो उन्होंने इसको प्रोटेक्टिव कस्टडी में लिया है।
हम्म हम्म
तो वो क्या करेंगे, जैसे FATF की मीट आ रही है तो वो वहां पे शायद एमपीओ कहते हैं, मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर, जैसे हमारे यहाँ का प्रोटेक्टिव कस्टडी होती है वो है प्रोटेक्टिव कस्टडी। उसमें मतलब क्या है कि आप प्रोटेक्टिव कस्टडी में है तो आप तीन महीने छह महीने जब मियाद खत्म हो जाएगी कोई एविडेंस नहीं है आपके खिलाफ, और ना कोई मुकदमा ऐसा चल रहा है और ना आपको जेल होनी है, तो आप प्रोटेक्टिव कस्टडी में हो, वो पीरियड खत्म होगा, आप बाहर निकल जाओगे।
हम्म
तो ये नजरबंद कह लें उसको या हाउस अरेस्ट कह लें, जो भी अलग अलग नाम दे लें, वो है एमपीओ ही।
जी।
अब ये छह बार किया जा चुका है इस बार, लेकिन FATF ने अब ये बात उनको स्पेसिफिकली बोलते हैं, वो इसको फ्लैग करने लग गया FATF कि ये एमपीओ का तो कोई मतलब नहीं है प्रोटेक्टिव कस्टडी का, आप जेल में डालें, फाइनल कन्विक्ट करें और उस पर स्टिक करें।
जी जी। हम्म हम्म
तो यहां तक तो ये पता चल रहा है कि FATF समझ रहा है कि एक अलग तरह का जुरिस्डिक्शन है और इससे रिस्क भी अलग है, और आप इसको एक नॉर्मल कंट्री के तरह नहीं अप्रोच कर सकते कि आपने ठीक है कोई रेगुलर कंट्री है, उसने कहा आपने उसको पता नहीं चल रहा था, वो उठा के जेल में डाल दिया, बात खत्म हो गई।
ट्रू। हम्म
अब इस बार क्या है कि थोड़ा सा एक स्टेप और आगे बात हो रही है।
हम्म
अभी हाफिज सईद को उन्होंने कन्विक्ट कर लिया है। अभी कन्विक्ट करने के बाद यहां तक बात हो रही है कि लोग उसके जजमेंट को भी एनालाइज कर रहे हैं कि उन्होंने बहुत वीक एविडेंस पे कन्विक्ट किया है कि अब क्या होगा कि वो कहेंगे कि हम एमपीओ में तो नहीं किए हैं बट कन्विक्ट तो कर ही दिया है हमने और जेल में है वो, मतलब अब जेल में कहाँ पे वो अलग बात है, बस सिक्योरिटी रीजन से जेल में है।
हम्म हम्म। हम्म।
अब उसके ऊपर की भी बात चल रही है कि आपने इतने वीक एविडेंस पे कन्विक्ट किया है कि आप अपीलेट स्टेज में उसको छुड़वा लें।
राइट।
तो अगर इस तरह की डिस्कशंस आ रहे हैं धीरे धीरे और FATF भी इनको रिकॉग्नाइज अगर करे और कर रही भी है, तो इससे पता चलता है कि वो थोड़ा सा नुएंस्ड अप्रोच आ रहा है और वो थोड़ा महीन लॉजिक आ रहा है। तो I think it is very positive.
जी, और इसका फिर हम एक इम्पैक्ट उनकी फंडिंग जैसे भी जहाँ से भी होती है उस पर और सारे साथ में टेररिज्म पर देख पाएंगे फिर?
देखिए, इसके अंदर जो फंडिंग की जहाँ तक सवाल है, फंडिंग आइसोलेशन में जो है किसी भी देश की इस हद तक नहीं रुक पाती है कि उस पर एक मेजर इम्पैक्ट हो, और ख़ास तौर पर ऐसा देश जो टेररिज्म को अपनी स्टेट पॉलिसी के तौर पर इस्तेमाल करता हो और उसके लिए ये एक प्राइमरी उसका कोर स्ट्रैटेजी का हिस्सा है, उसके लिए अगर 19-20 का फ़र्क पड़ता भी है तो उसका मेरे विचार से कोई मेजर असर उस देश पर नहीं पड़ता है।
हम्म।
और हमने ये 2012 से 15 में भी देखा है पाकिस्तान के ऊपर।
हम्म।
अब भी हमने देखा है कि पाकिस्तान का ऐसा नहीं है कि उसके लोन्स आने बंद हो गए हैं या उसकी फंडिंग बंद हो गई है।
हम्म।
तो यही वजह है कि कहा जा रहा है कि जो ग्रे लिस्ट आपकी है उसकी जो हदबंदियां हैं वो शायद उतनी टफ नहीं हैं जो कि एक पाकिस्तान जैसे देश के लिए चाहिए हैं।
हम्म, हम्म। हम्म।
शायद उसके अंदर ग्रेडेशनल पैरामीटर्स की रिक्वायरमेंट है जिसके अंदर कि आपके ऊपर कुछ और जैसे कहा जाता है कि लगाम कसने के कोई तरीके ढूंढे जा सकें।
हम्म। हम्म।
अब देखिए क्या होता है कि FATF खुद कहता है कि जो स्ट्रेटेजिक डेफिशिएंसीज हैं ग्रे लिस्ट के अंदर स्ट्रेटेजिक डेफिशिएंसीज के बेसिस पे कोई एक्शन लेने के लिए नहीं कहता है FATF, क्लियरली उसके रूल्स में कहा जाता है, सिर्फ ब्लैक लिस्ट में कहा जाता है।
हम्म। हम्म।
तो जब आप किसी को एक्शन लेने के लिए नहीं कह रहे हैं तो वहां पर लिमिटेशन जो हैं वो बड़ी ऑब्वियस हो जाती हैं in terms of the ability of a country to raise money.
हम्म। हम्म।
इसका मतलब है कि ग्रे लिस्ट के आगे आपको कोई ऐसी कार्रवाई करनी पड़ेगी जिससे कि उसको बेसिक फाइनेंशियल एक्शंस जो उसके होते हैं, जो उसके रोज़मर्रा की कार्रवाई है, चाहे वो आपके लोन्स लेने की कार्रवाई है या जो इंडस्ट्री के लिए लोन लेने की कार्रवाई है या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की जो फंक्शनिंग है, रूटीन फंक्शनिंग है, उसके ऊपर उसको असर पड़ना शुरू हो, क्योंकि जब तक वो असर नहीं पड़ेगा ये बहुत मुश्किल हो जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
दूसरी चीज़ जो ये है वो ये है कि जियोपॉलिटिक्स एक और है।
हम्म।
हमने देखा है कि किस प्रकार से पिछले दो तीन साल में, चाहे वो ट्रंप की स्पीच थी या उसके बाद जो एक्शन लिए हैं अमेरिका ने, पाकिस्तान के जो लोन्स थे वो रोके गए हैं या एटलीस्ट उनको मुश्किल किया गया है लोन्स मिलना।
हम्म।
तो जब ये सारी चीज़ें एक साथ आएंगी, आपकी डिप्लोमेसी है, इस तरह के एक्शंस हैं लाइक माइंडेड कंट्रीज़ के और FATF के एक्शंस हैं, जब ये एक साथ आएंगी तब मेन असर पड़ना शुरू होगा, बजाय कि केवल ग्रे लिस्ट की वजह से।
हम्म। हम्म। राइट। हम्म। ओके ओके तो हम इससे फिर कितना होपफुल रह सकते हैं, क्योंकि हम तो एक तरीके से अगर देखें तो हम हर उस प्लेटफॉर्म पर और हर उस फोरम को पूरा करने की कोशिश करते हैं कि उसको न सिर्फ आइसोलेट किया जा सके, बल्कि क्योंकि हमारा मेन कंसर्न ये है कि आप हमारे लोगों की जान नहीं ले सकते।
देखिए, अगर जहाँ तक FATF की बात है तो थोड़ा सा अगर वहाँ पे जो अप्रोच अगर हम बिल्कुल टेक्निकली रखें तो बेहतर रहेगा।
हम्म।
जैसे आज के डेट में FATF पे इतना भरोसा है कि वो अब जब उनको कोई कमी लग जाती है, और इंडिया जो है वहाँ पे हिंदुस्तान जो है वो फुल टाइम मेंबर है और प्लेनरी मीट है, मीट आ रही है, तो नई चीज़ें प्रपोज की जा सकती हैं।
राइट। हम्म।
प्लेनरी में क्योंकि सारे ऑप्शन, वो सारी बातें खुली रहती हैं।
हम्म।
वो 2021 में खुद से ये जो अपना रिस्क बेस्ड अप्रोच है उसको फाइन ट्यून करके फिर से नया रिफॉर्म कर, करने के लिए उन्होंने डिसाइड किया हुआ है।
हम्म।
तो आज के डेट में अगर हम देखें तो जैसे ये जो ग्रे लिस्ट है, अगर ग्रे लिस्ट में आप एक जो सबसे बड़ी समस्या क्या आ रही है कि दो तरह के दो, दो तरीके के जुरिस्डिक्शन से जिनको हम अंतर नहीं कर पा रहे अभी।
हम्म।
एक है जिनको अगर हम ऐसे कहें कि जिनके पास ये कैपेसिटी नहीं है कि वो जो 40 रिकमेंडेशंस हैं उसको इंप्लीमेंट कर सकें, क्योंकि उसमें जैसे एफआईयू बनाना है, बैंक्स को केवाईसी इंप्लीमेंट करना है, मतलब उसमें काफी टेक्निकल काम है।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो हो सकता है जैसे कोई छोटे देश हो, बारबेडस हो, वो उसके पास एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेसिटी नहीं उन चीजों को लगा सके।
हम्म। हम्म।
दूसरे उस तरह के देश हैं जो अनविलिंग हैं उनको लगाने में, मतलब एक तरीके से थोड़ा सा वहां पे एक मेंसरिया का एक एलिमेंट आता है जो बेसिकली इस वजह से नहीं करना चाह रहे क्योंकि जैसे पाकिस्तान के केस में वो स्ट्रेटजिक एसेट कहते हैं या फॉरेन पॉलिसी के टूल के तरह टेररिज्म को इस्तेमाल करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप अगर उन्हें धक्का भी देंगे तो उनका इंटेंट नहीं है, तो वो आपको उस लेवल पे रखेंगे कि आपको कभी ना ऊपर जाने दें ना नीचे जाने दें, वहीं पे किसी जगह पे रखें। तो पहले तो आपको ग्रे में इन दो जुरिस्डिक्शंस को अलग करना पड़ेगा। दूसरी बात है ग्रे में इसमें भी अलग करना पड़ेगा कि कोई जैसे करप्शन मनी में इन्वॉल्व है, कोई वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन में इन्वॉल्व है, कोई टेरर फाइनेंसिंग में इन्वॉल्व है।
राइट।
अब ये तीनों ग्रे लिस्ट में जाते हैं, लेकिन फ्लेवर तीनों का बहुत अलग है।
हम्म।
अगर आपसे हम पूछें कि एक करोड़ रुपए में कोई एटम बम बना ले या एक करोड़ रुपए के दो नंबर के पैसे की चोरी कर ले, तो गलत तो दोनों है, लेकिन जाहिर बात है आप ये कहोगे कि एटम बम तो हम नहीं लेने देंगे किसी को एक करोड़ रुपए में।
हम्म। राइट। हम्म।
तो ये जो थ्रेट है पहले उनको ये अंतर करना पड़ेगा, फिर उनको ये टारगेट करना पड़ेगा कि ये जो अनविलिंग जुरिस्डिक्शंस हैं जिनके पास जिनके पास कैपेसिटी नहीं है, आप उनको कैरेट पॉलिसी ज्यादा लगाएंगे और आप उनको टेक्निकल असिस्टेंस देंगे बनने के लिए, और जिनके पास अनविलिंग जो है उनके पास आप स्टिक ज्यादा यूज करोगे।
हम्म। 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 राइट। हम्म।
बट ऐसा ये कहा जा सकता है कि देखिए FATF सीरियस है इस इशू को लेके, और ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान इज वेरी वल्नरेबल।
Which is good.
मतलब आज के डेट में अगर आप देखें तो उसकी जो इकोनॉमी है वो बिल्कुल मतलब महंगियों पर है, और FATF कुछ ना भी करेगा तो भी उनके सामने इमरान खान साहब को बहुत समस्या आ रही है चीज़ों को अगले दो चार साल में आसानी से चलाने में।
हम्म।
तो अगर FATF चाहेगा तो वो करवा ले जाएगा काफी हद तक, and we should be positive about that.
ji ji. Okay, नहीं पॉजिटिव तो हम हैं और होपफुल तो रहना ही चाहिए। और क्योंकि अभी नेक्स्ट जो मीट है twenty first to twenty थर्ड ऑफ अक्टूबर, तो जब ये इस तरह की मीट्स होती हैं तो इनमें पहले से एजेंडाज होते हैं या क्योंकि पहले से आपका एक, अ, एक ऑनगोइंग प्रोसेस है जिसमें आप कंट्रीज़ को लिस्टिंग भी करते हैं एंड एवरीथिंग is there, तो अभी जो ये नई मीटिंग होने जा रही है इसका अ, क्या है अभी, इसके बारे में क्या बता सकते हैं?
देखिए, FATF का एक जो आ, हमारे आ, तौर से अगर हम अपने एज एनालिस्ट देखें तो जो एक लिमिटेशन है वो है कि फंक्शनिंग की ट्रांसपेरेंसी नहीं है।
हम्म। ओ।
FATF की मीटिंग्स के अंदर क्या होता है वो कभी भी बाहर नहीं आता और ना ही वो डिटेल में, विस्तार में प्रेस रिलीज के तौर पर दिया जाता है। These meetings are supposed to be secret and they remain secret. उसकी वजह से कोई ओपन पब्लिक एजेंडा पब्लिश नहीं किया जाता कि भाई ये 20 चीज़ें हैं जो कि इस FATF के अंदर इवैल्यूएट की जाएंगी या ये इन इन चीज़ के ऊपर डिस्कशन की जाएगी और उसके बाद डिस्कशन के बाद आपको बताया जाए कि भाई इन चीज़ पर डिस्कशन हुई थी, इसका ये हुआ, इसका ये हुआ। बहुत ब्रीफ प्रेस रिलीज आते हैं FATF के मीटिंग्स के बाद।
हम्म, हम्म।
मगर अगर हम पुरानी मीटिंग्स उसकी देखते हैं तो कुछ एक कॉमनैलिटीज़ हैं जिससे आइडिया लगता है कि FATF में क्या-क्या होता है। एक तो देखिए जो म्यूचुअल इवैल्यूएशन रिपोर्ट्स होती हैं और उसके बाद जो उसके फॉलोअप एक्शंस होते हैं, चाहे वो FATF कर रहा है या वो FATF like bodies कर रही हैं, जैसे हमारे केस में एशिया पैसिफिक ग्रुप इस रीजन को देखता है, तो उनकी जो फीडबैक है, उनकी जो उसके बाद फॉलोअप है। अब पाकिस्तान को अगर हम लेते हैं तो पाकिस्तान को बताया गया भाई आपके 2019 की रिपोर्ट में कि आपकी ये ये डेफिशिएंसीज थी, पाकिस्तान को ये बताया गया। अब पाकिस्तान को बोला गया आप इस पर एक्शन लीजिए और हर चार महीने में हम इससे आपसे फीडबैक लेंगे।
ओके।
तो वो जो फीडबैक है उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया, वो फीडबैक डिस्कस किया जाएगा एशिया पैसिफिक ग्रुप की मीटिंग में भी और FATF के प्लेनरी में भी।
हम्म। ओके।
तो एक पाक, पाकिस्तान का एग्जाम्पल ले रहा हूँ, इसी प्रकार से बहुत देश हैं जो डिस्कस किया जाएगा।
हम्म।
इस बार ऑफ कोर्स फिजिकल मीटिंग मेरे विचार से शायद नहीं हो रही है और ऑनलाइन होगी। और पिछली दो मीटिंग भी जी जो थी उनको आगे पुश फॉरवर्ड कर दिया गया क्योंकि पेंडेमिक की वजह से। तो एक तरीके से आप कह लीजिए कि वो एक एक्स्ट्रा टाइम ज़रूर मिला है कुछ देशों को, पाकिस्तान उसमें शामिल है।
हम्म।
तो पाकिस्तान के तौर पर अगर देखें तो उन्होंने कहा है कि जो 27 मेजर मुख्य पॉइंट थे जो कि दिए थे FATF ने, उसके अंदर 14 के अंदर उन्होंने मोटे तौर पर एक्सेप्टेबिलिटी हासिल कर ली है।
हम्म। हम्म।
अब तेरह जो बचते हैं, कहने के लिए चौदह बड़ा नंबर है, तेरह छोटा नंबर है और तेरह में नहीं किए तो बहुत अच्छी बात है, ऐसी बात नहीं है।
हम्म।
तेरह वो स्टिकिंग पॉइंट्स हैं जहां पर इंप्लीमेंटेशन इश्यूज हैं।
हम्म। ओके।
जैसे बात की जाती है कि भाई आप बीस जगह छोटी चोरी हुई है और एक एटम बम की बात होती है तो इसमें दो तीन एटम बम छुपे हुए हैं और वो हाँ वो ग्रेविटी ग्रेविटी वाले ऑफेंसेस हैं, जो लिमिटेशंस हैं, जो कि उनको वहां जाके अब बताना पड़ेगा, समझाना पड़ेगा कि अगर ये नहीं हुए हैं तो क्यों नहीं हुए हैं, इसमें हमारी क्या प्रोग्रेस हुई है और उनके एक्शंस को इवैल्यूएशन होती है।
हम्म। ग्रेविटी। हम्म। राइट। ठीक है सर, ट्रांसपेरेंसी उतनी नहीं है, प्रेस रिलीजेस भी बहुत ब्रीफ आती हैं, लेकिन बावजूद उसके भी अभी ये जो मीटिंग चल रही है इसको लेकर हम कितने होपफुल रह सकते हैं और क्या कुछ उसमें मेन जो कंसर्न इश्यूज हैं वो रहने वाले हैं, हो रहे हैं?
देखिए, बाकी तो सारी, हम अगर पाकिस्तान के ऊपर अगर बात करें तो क्योंकि FATF का तो और बाकी भी आ, आ, मुद्दा बड़ा रहता है, वो बाकी चीज़ें भी देखते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर हम टेरर फाइनेंस और स्पेसिफिकली अगर Pakistan related threat to terror finance पे बात करें तो वहाँ पे जैसे वो 27 पॉइंट्स थे जिस पे 2019 की जो उनकी रिपोर्ट थी, fourth mutual MER mutual liberation report थी, उसमें 27 पॉइंट्स पे मान ली हाईलाइट किया गया, उसमें से उन्होंने इंप्लीमेंट किया।
जी। हम्म। हम्म।
तो पहला सवाल उठता है कि जो इंप्लीमेंटेशन उन्होंने किया, जैसे मान लीजिए करप्शन के खिलाफ या मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ कोई काम किया, तो ये, या टैक्स इवेजन पे कोई काम किया, तो ये प्रधानमंत्री इमरान खान साहब का डोमेस्टिक एजेंडा भी है और उसमें से वो बहुत सारे लॉज को, नियम को इस्तेमाल करते हैं, जरदारी साहब को या नवाज शरीफ साहब को भी डंडा लगाने में इस्तेमाल करते हैं।
हम्म।
तो वो तो अच्छा, यहाँ पे भी, यहाँ तक भी लोग आरोप लगाते हैं कि जैसे अभी जॉइंट सेशन में उन्होंने बहुत जल्दी जल्दी में दो तीन लॉज पास किए हैं, उसमें बहुत एक्सेसिव पावर्स ले ली हैं, बहुत आर्बिट्ररी पावर्स हैं।
हम्म। हम्म।
एक्चुअली आप ये भी कह सकते हैं कि FATF उतना डिमांड भी नहीं करता, <laughs> उससे भी आगे की पावर ले ली है, क्योंकि फिर बात यही हो रही है कि वो जो अंदर पॉलिटिकल स्कोर से सेटिंग है उसमें फिर से वो इस्तेमाल करेंगे।
हम्म। To save the face. हम्म।
तो एक तो जो क्वालिटी ऑफ कंप्लायंस जो वो कह रहे हैं जो टेक्निकली कंप्लाई कर दी, तो एक तो ये बात होगी कि आपने उसमें एक्चुअली क्या किया है।
हम्म।
दूसरी चीज है जो आपकी फेलिंग है वो कितनी क्रिटिकल है।
हम्म।
जैसे मान लीजिए हाफिज सईद को तो आपने एक बार के लिए बहुत वीक एविडेंस पे जेल कर दिया, सवाल ये अभी भी खुला हुआ है कि वो आगे अपीलेट स्टेज में उसका क्या होगा।
हम्म। हम्म।
बट जैश ए मोहम्मद वाला जो मसला है या जो उनके मौलाना मसूद अजहर का मसला है, तो वो तो पार्लियामेंट अटैक से लेके और अभी पुलवामा और वो सारा पठानकोट में उनके ऊपर एक एफआईआर भी हुई थी पठानकोट वाले मसले में, उसमें उनको उस समय प्रोटेक्टिव कस्टडी में लिया गया था 2016 में।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन इस बार उन्होंने ये जहमत भी नहीं अपनाई है और उसको उन्होंने सीधे ये कह दिया है कि वो पूरे परिवार के साथ अनट्रेसेबल हैं, मतलब मिल नहीं रहे, जबकि कहा यह जाता है कि वो आईएसआई के एसेट हैं, लेकिन आज के डेट में आप उनको लोकेट नहीं कर सकते।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये इश्यूज तो आएंगे क्योंकि वो भी पिछले मई 2019 में वो भी 1267 लिस्ट में है और 1267 लिस्ट में है, ये सारी बातें लोग जानते हैं कि वो आपके एसेट हैं, स्ट्रेटेजिक एसेट हैं, क्राउन ज्वेल जिसको कह सकते हैं आप उनके लिए, लेकिन आज के डेट में आप उनको ट्रेस नहीं कर पा रहे वहां पे।
Right, right. हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सब फीलिंग्स तो, और वो अगर उस सेंस में देखें, उस तरीके से देखें तो उनकी पॉलिसी फिर वो जो सब्सटेंस और फॉर्म वाला वाली जो डिबेट है वो अभी भी चलेगा कि फॉर्म तो वो फिर भी आपको कुछ दिखाना चाह रहे हैं, सब्सटेंस में उतना वो अभी भी बचाना चाह रहे हैं जो बचाना चाहते हैं।
हम्म। हाँ।
देखिए कोई भी जो जुरिस्डिक्शन है इसमें हर चीज पे कंप्लायंस आपको करानी की, वो तो कंप्लाई वो करेगा ही।
ठीक है।
2005 में स्विट्जरलैंड को फ्लैग किया गया था FATF ने, मेजरली उसके दो इशू थे।
हम्म।
उसका पहला इशू ये था कि वो जिसको कहते हैं वो बेनिफिशियल ओनर नहीं बताना चाहते थे कि कोई कंपनी है, ट्रस्ट है, कोई अकाउंट नंबर है, उसका बेनिफिशियल एक्चुअली ओनर कौन है।
राइट, राइट। हम्म। हम्म। हम्म।
और दूसरा वो कैश कुरियर को लेके उन्होंने नॉन कंप्लायंट उसको घोषित किया गया था 2005 में, और FATF ने वो कंप्लायंस करा ली।
हम्म।
वहां पे स्विट्जरलैंड ये नहीं कह सकता था कि बाकी तो 38 पे या बाकी 30 रिकमेंडेशन पे तुम बहुत अच्छे हैं, क्योंकि आपके आपसे जो थ्रेट आ रहा है आपसी जो रिस्क है हमको उस पर कंप्लायंस कराना है।
Right, right. हम्म।
तो वो बात तो अभी भी होगी और वो कंप्लायंस तो करना पड़ेगा पाकिस्तान को।
बिल्कुल बिल्कुल। और पैसा तो की है, और पैसा और उस तरीके से सेफ हेवन कहा भी जाता था स्विट्ज़रलैंड को, और वही एक रीज़न रहा होगा शायद। लेकिन हमारा कंसर्न फिर से वही है सर कि 2018 में ग्रे एरिया में आया पाकिस्तान, और अगर अभी मान लीजिए कि ब्लैक लिस्ट तो क्योंकि जब हम बातचीत कर रहे हैं तो लग रहा है कि थोड़ा सा चैलेंजिंग रहता है और शायद अभी भी ऑर्गेनाइजेशन नहीं चाहेगा कि उसको ब्लैक लिस्ट में डालें, लेकिन अगर हम उसको फिर से ग्रे में भी अगर देखते हैं, अगर ये जो मीटिंग हो रही है इसमें अगर हम आउटकम जो तेईस के बाद हम देखें वो फिर से पाकिस्तान ग्रे में भी रह जाता है, तो भी, भी क्या हम मानकर चलें कि उसके ऊपर एक प्रेशर बिल्ड होगा और कुछ चीज़ें उसको सुधारनी होंगी और उसका फिर एक पॉजिटिव असर हम देख लेंगे।
जी बिल्कुल, मेरे विचार से ग्रे का प्रेशर तो रहेगा ही रहेगा, क्योंकि जैसा कि बताया है कि पाकिस्तान की माली हालात भी जो है वो अच्छी नहीं है और ये सारे क्यूमुलेटिव इम्पैक्ट होता है इन सारी चीज़ों का, तो वो एक इम्पैक्ट तो रहेगा ही रहेगा।
राइट। हम्म।
दूसरा एक जो क्रिटिकल फैक्टर ये भी है कि 2021 के अंदर FATF का जो काम करने का तरीका है उसका रिवैल्यूएशन हो रहा है, और अगर ये बात उभर के आती है, जैसा कि बोला गया कि भाई आप सारे देशों को एक साथ इकट्ठा कर देंगे, उसके अंदर एक गुंडा भी है और एक छोटा सा जिसने छोटी मोटी चोरी करी है वो भी है, तो आप उनको एक स्तर पर नहीं देख सकते।
हम्म। हम्म हम्म।
तो मेरे विचार से ये जो फैक्टर है ये पाकिस्तान के माइंड में भी प्ले करेगा और करना चाहिए है, और ये FATF के माइंड में भी प्ले करना चाहिए कि जब हम अपना सिस्टम को रीवैल्यूएट करते हैं और रीस्ट्रक्चर करते हैं तो शायद ये एक ज़रूरी कदम होगा हमारे लिए कि पाकिस्तान जैसे देश जहां पर जो एक क्रिटिकल फैक्टर है टेररिज्म का, वहां पर रिस्क निकल के आ रहा है, बार बार निकल के आ रहा है और पिछले दस साल से उसमें कोई मेजर इंप्रूवमेंट नहीं हुई है, तो क्या हमारे पास कोई और ज़रिया होना चाहिए, एडिशनल पैरामीटर्स होने चाहिए जिसके ऊपर हम पाकिस्तान को इवैल्यूएट कर सकें और पाकिस्तान को पनिश कर सकें।
एग्जैक्टली। हम्म। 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 राइट।
आज की डेट में ग्रे लिस्ट के अंदर वो पैरामीटर्स अवेलेबल ही नहीं है, तो जब आपके पास अवेलेबल नहीं होंगे तो वो आपकी लिमिटेशन जो है वो उभर के आ जाती हैं और वो पाकिस्तान को मालूम है वो कि वो लिमिटेशंस हैं ग्रे लिस्ट की।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेरे विचार से वो एक एक अभी इंटरिम पीरियड आ गया है 2020 से 2021 का, और ये इंटरिम पीरियड में अगर पाकिस्तान निकल जाता है तो बहुत खुश होगा क्योंकि वो आगे वाले पैरामीटर से बच जाता है, मगर मेरे विचार से वो नहीं निकलेगा।
राइट। हम्म। इक्कीस का। हम्म। नहीं निकलेगा।
और जब 2021 में वो अमेंड होते हैं पैरामीटर्स, आस्ता आस्ता FATF के पास जो ऑप्शंस होंगी वो स्ट्रांग हो जाएंगी, क्रिटिकल हो जाएंगी और पाकिस्तान जैसे देश को पनिश किया जा सकेगा।
हम्म। हम्म।
It's a matter of time.
Okay okay, क्योंकि फिर इस लिहाज से 2021 जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे उसको एक साल का समय पाकिस्तान को मिलेगा, लेकिन जब बात रीस्ट्रक्चरिंग की हो रही है तो उस रीस्ट्रक्चरिंग के जो पैरामीटर्स हैं वो क्या-क्या होंगे। और देखिए, क्योंकि एक जो बेस होता है, जो फंडामेंटल है, वो तो नहीं बदलता है कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन बावजूद उसके इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश क्योंकि हमेशा रहती है, तो उस रीस्ट्रक्चरिंग को आप कैसे देख रहे हैं और क्या आपको लगता है कि वो चीज़ें उन पैरामीटर्स को अगर शामिल कर लिया जाएगा तो ज़्यादा बेहतर होगा ऑर्गेनाइजेशन के लिए?
देखिए, बाकी जैसे वो तो उधर क्रिप्टो करेंसी और वो और बहुत सारा इशू है जिस पे FATF काम कर रहा है, 2021 तक करना है उसको।
हम्म, हम्म। हम्म।
हम जिस अभी मुद्दे पे बात कर रहे हैं पाकिस्तान से रिलेटेड, तो असल FATF को ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट के बीच में आप उसको डार्कर ग्रे कह लें या लाइटर ब्लैक कह लें, लेकिन आपको एक एस्केलेशन का एक लैडर रखना पड़ेगा जिसके हिसाब से एक डेलिबरेट अप्रोच रखना पड़ेगा कि आपको जितना वो नहीं करता है तो उसके हिसाब से आपको कॉस्ट इंपोज करनी पड़ेगी।
हाँ। हम्म।
क्योंकि आज के डेट में उसके पास अगर वो किसी तरीके से वो तीन वोट चार वोट मैनेज कर लेता है और ग्रे लिस्ट में किस खींच लेता है अपने आप को दो चार साल, तो उसका पुराना तजुर्बा ये बताता है उसको कि किसी तरीके से हम निकल जाएंगे।
ओके। हम्म। हम्म।
और वो एक्चुअली उसकी पूरी फॉरेन पॉलिसी पिछले तीस चालीस साल से ऐसे चलते रही है। वो सक्सेसफुल है कि नहीं है वो अलग बात है, लेकिन अगर वहां की एस्टेब्लिशमेंट देखती है कि हमको जैसे जीना हम जी रहे हैं, तो उनके लिए तो वो सक्सेसफुल है।
राइट। हम्म। हम्म।
हम बाकी दुनिया को ये देखना है, FATF को ये देखना है कि क्या हमको ये कबूल है, अगर नहीं कबूल है तो हम कैसे धीरे धीरे करते करते कॉस्ट बढ़ाते जाएं जिससे कि उनके बिहेवियर में चेंज आए।
एग्जैक्टली। हम्म। हम्म।
अब जैसे ब्लैक लिस्ट करने पे आप मान लीजिए चार पांच काम एक साथ कर देते हैं कि बैंक आपको पैसा नहीं देगा, आप एलसी नहीं खोल सकते, आप रिमिटेंसेस भी देखने लग जाएंगे और वर्ल्ड बैंक आईएमएफ आपको पैसे नहीं देने लग जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो हमें यह देखना है कि क्या एक सीढ़ी चढ़ सकते हैं हम कि ठीक है, मतलब हम इसको ऐसे कर देते हैं कि सीधे ब्लैक लिस्ट करने से और ग्रे लिस्ट जहां पे उसके ऊपर डायरेक्टली कोई इकोनॉमिक कॉस्ट एज सच नहीं आ रहा, तो हम ऐसा कर, अगर FATF ये करे कि आपने ये नहीं किया इस बार, ये लैप्स किया तो आपको आईएमएफ से पैसा नहीं मिलेगा, आपने ये नहीं किया तो आप, अब आपकी वर्ल्ड बैंक की फंडिंग खत्म हो जाएगी।
हम्म। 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 हम्म।
अब जैसे उसके मिडिल ईस्ट से बहुत सारे रेमिटेंसेज आती हैं, तो अगर आप सिर्फ उसका ड्यू डिलीजेंस कराने लग जाएं और मैक्सिमम कैश पेमेंट है, हवाला का भी बहुत उसमें इशू रहता है जो उस दो नंबर में हुंडी और हवाला से मंगाते हैं, आप उस पर सिर्फ आप रेमिटेंस पे आप कह दो कि हम रेमिटेंस फ्लैग कर रहे हैं आपको, अगर आप ये नहीं करते तो, तो उतना काफी है।
राइट। हम्म। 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 हम्म।
उसके पास जो दस पंद्रह सोलह बिलियन के आसपास वहां से पैसे आते हैं, आप उसको मॉनिटरिंग चालू कर दो।
हम्म।
अभी क्या हो रहा है, क्योंकि आप कह रहे हो कि ये पांचों काम एक साथ करेंगे, तो फिर आपके दिमाग में ये बात आ रही है कि क्या हम एक मतलब नया नॉर्थ कोरिया देखना चाहते हैं, नया ईरान देखना चाहते हैं, और पाकिस्तान भी आप इस बात पे इंटरनेशनल कम्युनिटी के इस चीज को पे प्ले कर रहा है, तो वो ये कहता है कि हम तालिबान पे आपको डिलीवर कर दे रहे हैं, अफगानिस्तान में आपको दिक्कत हो जाएगी हम आपको डिलीवर कर दे रहे हैं, और आपको इतना कंफ्यूजन जरूर क्रिएट कर देता है आपके दिमाग में कि
हम्म। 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 राइट, राइट। हम्म।
स्टेप नहीं ले पाए।
ब्लैक लिस्टिंग जैसा हैवी कमिटमेंट आप नहीं कर पाते।
नहीं कर पाते हैं।
तो आपको उस कमिटमेंट से इसके बीच में आपको कुछ ऑप्शंस तलाश करने हैं बेसिकली FATF को।
राइट, राइट। तो एक बार और वहाँ पर डिज़ाइन करना होगा और वो ड- जो डिज़ाइन हो या उसको बीच में, क्योंकि एक हमको कुछ ना कुछ तो उसमें करना होगा जिसकी कि अ, हम कह सकते हैं कि ज़रूरत है। तो वैसे में जो रिकमेंडेशंस हैं, अ, क्या वो वहाँ पर दी जा सकती हैं, क्योंकि ये एक तरह से फंक्शनिंग और स्ट्रक्चरिंग का मसला है। तो क्योंकि 39 कंट्रीज़ उसमें हैं और हम तो अपने तरीके से पुरजोर, अ, चाहेंगे कि वहाँ पर हमारी ये बात कम से कम पहुँचे, तो क्या उस तरह का स्कोप वहाँ पर है उसकी फंक्शनिंग को लेकर थोड़ा सा और जान लूँ मैं आपसे।
जब भी रीस्ट्रक्चरिंग होती है, रिवैल्यूएशन होती है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की, तो जो मेंबर्स की रिकमेंडेशन हैं वो तो ऑब्वियस बात है कि उसकी एक वैल्यू रहती ही रहती है।
हम्म।
और दूसरा अगर हम देखें कि जो एक आम सहमति है, ये सिर्फ इंडिया ये बात नहीं कह रहा है, मेरे विचार से जितने भी इंडिया से मिली जुली सोच वाले मेंबर्स हैं उनका सबका विचार यही है।
हम्म। बिल्कुल, टेररिज्म को लेकर तो I am sure true.
कुछ मेंबर्स इसको अपोज ज़रूर करेंगे, जिस प्रकार से पहले हमने देखा है कि टर्की प्रॉब्लम क्रिएट करने की कोशिश कर रहा था, या मलेशिया से कुछ प्रॉब्लम्स आई हैं जो आई थी, चीन से प्रॉब्लम आ रही थी, या चीन अपने प्रॉक्सी खड़े करने की कोशिश कर रहा था, तो ये चैलेंजेस अभी भी आ सकते हैं जब ये रिकमेंडेशंस आती हैं, क्योंकि देखिए सबको समझ में आती है बात कि ये जो आप डार्कर शेड्स ऑफ ग्रे बनाने की कोशिश कर रहे हैं इसका जो असर है वो किस पे होने वाला है, सबको बात नज़र आती है ये।
Exactly.
तो जो उसके सपोर्टर्स हैं वो अड़ंगा लगाने की कोशिश तो कर ही सकते हैं। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि इन सब विचारों के ऊपर, इन सब आइडियाज़ के ऊपर, इन सब पर्सपेक्टिव्स के ऊपर सर्वसम्मति होनी चाहिए जो लाइक माइंडेड कंट्रीज़ हैं उसके बीच में। और मेरे विचार से जिस जो प्लेटफॉर्म हमारा है ये, इस प्रकार के जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं उनके ऊपर इस बात की डिस्कशन होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखिए अल्टीमेटली जितने भी मेंबर देश हैं और जो बाकी हैं वो वहाँ पर जाते हैं, काम करते हैं, मगर ज़रूरी नहीं है कि हर आइडिया सिर्फ गवर्नमेंटल बॉडी से ही आए।
Right.
There are a lot of other platform where ideas can be raised. और मेरे विचार से एक बहुत बेहतरीन प्लेटफॉर्म है हमारा जहाँ से इन आइडियाज़ को रेज किया जा सकता है। I am sure दूसरे देशों में भी इन इस बात के ऊपर विचार हो रहा होगा, क्योंकि जैसा आपने शुरू में कहा, देखिए क्योंकि हमें इस चीज़ का सबसे ज़्यादा तकलीफ है, सबसे ज़्यादा चोट हमें लगती है, तो लाजमी बात है कि सबसे ज़्यादा विचार भी इसी बात का यहाँ पर होगा।
Right.
तो ये मेरे मैं तो ये चाहूँगा कि आपके प्लेटफॉर्म से ये जो बात आज निकली है और इसके ऊपर जो एक विस्तार में डिस्कशन हुई है, इसके ऊपर ज़रूर तवज्जो दी जानी चाहिए और अगला जब भी रिकन्सिलिएशन होता है, जो मीटिंग होता है, उसमें ये पॉइंट उभर के आना चाहिए।
जी, तो चलिए इसी पॉजिटिव नोट पर मैं आप दोनों को ही शुक्रिया कहूँगी। बहुत शुक्रिया चड्ढा चड्ढा साहब, आप आए हमारे स्टूडियो में वक्त निकाल कर आपने इतने इम्पोर्टेंट इशू पर हमसे बातचीत की, बहुत शुक्रिया आपका। प्रदीप जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया स्टूडियो में आने के लिए, वक्त निकाल कर और चर्चा में शामिल होने के लिए। तो आज की हमारी इस खास पेशकश में बस इतना ही, और आप अपनी राय, आपके सजेशंस हम तक ईमेल के ज़रिए भेज सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी हम आपको बता देते हैं, D D Urdu specials at the rate Gmail dot com. इसी के साथ हमारी पूरी टीम को इजाज़त दीजिए। आदाब।